नमस्कार दोस्तों, हमारे चैनल के अंदर आपका स्वागत है। दोस्तों, गणपति के दिन विशेष तौर से माने जाते हैं और माना जाता है कि गणपति के दौरान अगर भगवान श्री गणेश जी की कोई भक्त सच्चे मन के साथ पूजा कर लेता है तो दोस्तों उस व्यक्ति की पूजा भगवान श्री गणेश जी स्वीकार कर लेते हैं। और दोस्तों, दूसरा माना जाता है कि गणेश उत्सव के दस दिनों के दौरान अगर कोई भक्त इन चीजों का दान करते हैं तो दोस्तों निश्चित तौर पर भगवान श्री गणेश जी का आशीर्वाद उस व्यक्ति के जीवन के ऊपर देखने को मिलता है। दोस्तों, व्यक्ति को उतना ही मिलता है जितना उसके भाग्य में लिखा होता है और भाग्य व्यक्ति का उसकी ग्रह स्थिति के अनुरूप चलता है। लेकिन दोस्तों, शास्त्रों में एक बात वर्णित है कि जितना ज्यादा व्यक्ति दान पुण्य करता है उसका भाग्य और उसकी ग्रह स्थिति उसी के अनुरूप चेंज होती रहती है, बदलती रहती है। तो दोस्तों, अगर आप भगवान श्री गणेश जी को चाहते हैं, क्योंकि दोस्तों भगवान श्री गणेश बुध ग्रह के स्वामी होते हैं और बुध ग्रह जिस व्यक्ति की कुंडली के अंदर गुरु ग्रह से हल्का सा ऊपर आ जाता है तो दोस्तों समझ लीजिए उस व्यक्ति के बाकी ग्रह भी उसी के अनुरूप हो जाते हैं और भगवान श्री गणेश जी का आशीर्वाद मिलता है। और दोस्तों बुध ग्रह तभी उत्तम काम करता है जब आप ज्यादा से ज्यादा दान देते हैं। तो दोस्तों अगर आप गणेश चतुर्थी के 10 दिनों के दौरान ज्यादा से ज्यादा दान पुण्य करते हैं तो दोस्तों समझ लीजिए कि आपका भाग्य चमक जाएगा। तो दोस्तों क्या चीज आपको दान करनी चाहिए हम बताने वाले हैं। सबसे पहली चीज है दोस्तों काले तिल। अब माना जाता है कि काले तिल अब भाग्य को बदलने के अंदर बहुत मुख्य भूमिका निभाते हैं। तो गणेश चतुर्थी के दौरान आप काले तिल के गुड़ के साथ लड्डू बनाएं और उसके बाद आपको ज्यादा से ज्यादा लोगों के मध्य आपको इस चीज का दान भगवान श्री गणेश जी को पहले चढ़ा दें और उसके बाद आपको दान करना चाहिए। निश्चित तौर पर आपको दिन दूनी रात चौगुनी गति से वृद्धि देखने को मिलती है। दोस्तों गणेश चतुर्थी के 10 दिनों के दौरान आप एक काम कीजिए कि ज्यादा से ज्यादा अन्न का दान करें। अन्न का दान किस प्रकार करना है कि घर के अंदर रोटियां बनाएं, सब्जी आदि बनाएं, गरीबों को अपने घर बुलाकर आप उन्हें भोजन कराएं, ब्राह्मणों को भोजन करवाएं, गरीब व्यक्ति को भोजन कराएं। या यह चीज आपसे संभव नहीं हो पाती तो आप बाजार में कहीं भी कोई आपको गरीब व्यक्ति दिखाई देता है तो आप उसे भोजन देकर आप मदद कीजिए, निश्चित तौर पर आपको फायदा प्राप्त होगा। अब भोजन का दान करना गणपति के 10 दिनों के दौरान अब बहुत उत्तम होता है। और समझ लीजिए जो कोई भक्त ऐसा करता है उसे दिन दूनी रात चौगुनी गति से वृद्धि देखने को मिलती है। दोस्तों आपको किसी को भी डायरेक्ट पैसे का दान नहीं करना चाहिए। माना जाता है कि इससे आपके घर की लक्ष्मी दूसरों के घर चली जाती है और अगर आप पैसा किसी व्यक्ति को देते हैं तो समझ लीजिए कि आपका पैसा आपके पास नहीं टिकता। हाँ, किसी प्रकार का भवन बनाने के लिए किसी प्रकार के पैसे का दान आप वहां दे सकते हैं जहां से इस पैसे की किसी डायरेक्ट किसी व्यक्ति की मदद न हो बल्कि समाज की मदद हो, वहां पर आपको गणपति के दौरान पैसा जरूर देना चाहिए। दोस्तों इसी तरह गणपति के दौरान ज़्यादा से ज़्यादा गरीब लोगों को अगर आप पीले वस्त्रों का दान करते हैं, क्योंकि दोस्तों भगवान श्री गणेश पीले वस्त्र और लाल चटक वस्त्र धारण करते हैं, तो गणपति के दौरान अगर आप पीले वस्त्रों का दान करते हैं तो या फिर आप लाल चटक वस्त्रों का दान करते हैं तो भगवान श्री गणेश आपकी आयु लंबी करते हैं, आपके जीवन के अंदर सुख समृद्धि देखने को मिलती है और आप दिन दूनी रात चौगुनी गति से वृद्धि प्राप्त करते हैं। दोस्तों इसी तरह गणपति के दौरान अगर आप सुहागिन महिलाओं को छोटी छोटी सिंदूर की डबियां लेकर आ जाते हैं, पहले उन सिंदूर की डबियों को भगवान श्री गणेश के आगे रख दें और उसके बाद अगर आप अपने वैवाहिक जीवन की लंबी उम्र की कामना करते हैं तो दोस्तों निश्चित तौर पर भगवान श्री गणेश आपके ऊपर प्रसन्न होते हैं, आपको आयु लंबी होती है और साथ ही साथ आपका वैवाहिक जीवन बहुत उत्तम गति के साथ चलता है। इसीलिए गणपति के दौरान जितना ज्यादा हो सके आपको सुहागिन महिलाओं को सिंदूर का दान जरूर करना चाहिए। दोस्तों इसी तरह गणपति के दौरान भगवान श्री गणेश जी को प्रसन्न करने के लिए गाय के घी या गाय के घी से जुड़ी बनी हुई चीजें होती हैं उनका दान करना, पीली मिठाई का दान करना, गणपति के दौरान ज्यादा से ज्यादा गुड़ का दान करना, गणपति के दौरान ज्यादा से ज्यादा आप अगर मिठाई, पीली मिठाई मोदक का दान करते हैं तो निश्चित तौर पर भगवान श्री गणेश आपसे प्रसन्न होते हैं और जो आप चाहते हैं वह आपके ऊपर कृपा बनती है। दोस्तों इसी तरह इस बात का ध्यान रखें, गणपति के दौरान अगर आप एक बालिका, छोटी कोई भी बच्ची होती है, उसे अगर आप अपने घर के अंदर बुलाकर उसकी पूजा करते हैं, उसके चरण धोकर उसको आप भोजन करवाते हैं, जिससे गणपति बहुत जल्द प्रसन्न होते हैं। क्योंकि भगवान श्री गणेश जी का बाल रूप बहुत ही चंचल रहा था और बाल रूप के अंदर भगवान श्री गणेश जी ने अनेकों प्रकार के वरदान दिए थे। तो आप भी ऐसा करते हैं तो भगवान श्री गणेश निश्चित तौर पर आपके ऊपर प्रसन्न रहेंगे। तो उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। ऐसी अन्य जानकारी देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें, ताकि ऐसी जानकारी आपको मिलती रहेगी।